मैं आप लोगों के सामने सूर्दास के काब की पुस्तक सूर्शागर के भ्रमर गीत से दो पद रखूँगा और उनके अर्थ और उनकी विशिस्ताओं की चर्चा करूँगा लेकिन उसके पहले एक दो बातें सूर्दास के बारे में पहली बात ध्यान में रखने की यह है कि सूर्दास ब्रजभासा के कभी है दूसरी बात यह कि वो कृष्ण भक्ती संप्रदाय के बल्लभाचार्ज के सिस्य थे और अस्तचाप जो बल्लभाचार्ज के समय में बना था जिसमें आठ कृष्ण भक्त कभी थे उनमें सूर्दास सबसे बड़े कभी माने जाते हैं तीसरी बात यह है कि भक्ती काल के ही कभी नाभादास ने अपने गरंथ भक्तमाल में सूर्दास के बारे में लिखा है कि सूर कभित सुनि कौन कभी जो नहीं सिर चालन करे मतलब सूर्दास की कविता ऐसी है जिसे सुन कर ऐसा कौन सा कभी है जो प्रसंसा में सिर ना हिलाने लगे इसका आर्थ यह हुआ कि सूर्दास केवल जनता के केवल बिद्वानों के केवल आलोचकों के कभी नहीं है बल्कि कवियों के कभी भी हैं यह सूर्दास की एक खास विशेस्ता है जिस पर कम ध्यान दिया गया है सूर्दास की कविता नोक जीवन से जुड़ी हुई है वह उसी का प्रमाण और परिनाम यह है कि सूर्दास की कविता में नोक जीवन में प्रचलीत और उपस्थित तत्व भार भार आते हैं पसुपक्षी आते हैं जीव जनत आते हैं वास्तविक इस्थितियां आती हैं और उनके माध्यम से सूर्दास गोपियों की भावना ब्यक्त करते हैं एक और बात सूर्दास ने जो भ्रमर गीत लिखा है वह बाद के दिनों में बहुत लोक प्रिय हुआ और अनेक कभियों ने भ्रमर गीत की परंपरा में काब गरंथ लिखे जैसे नंद दास का भावर गीत या आधुनिकाल के ब्रजभासा के कभी जगन्ना दास रतनाकर का उद्धोस तक आईए अब हम सूर के पद को पहले पढ़ें और सुनें भ्रमर गीत का सूर का एक पद है हमारे हरी हारिल की लकडी मन क्रम बचन नंद नंद नूर यह द्रिण करी पकरी जागत सोवत दिवसनी सी कान कान जकरी सुनत जोग लागत है ऐसो जो करूई ककरी सूतो ब्याध हमको ले आए देखी सुनी न करी यह तो सूर तिनही ले सौपो जिनके मन चकरी एक तो इस पद में आप देखेंगे कि हारिल पक्षी का पहली ही पंग्ती में उलेख है हारिल भारत में और खास तोर से उत्तर भारत में पाया जाने वाला एक ऐसा पक्षी है जो अपने पैरों में बराबर एक लकड़ी रखता है चाहे वह उड़े या जमीन पर बैठे या पेड़ की डाल पर बैठे वो लकड़ी छोड़ता नहीं उसी से सूर्दास ने इस पद की रचना में मदद ली है इसलिए गोपियां उद्धाओं से कहती हैं कि हमारे लिए हरिमने सिरक्रिस्न हारिल की लकड़ी की तरह हैं जैसे हारिल लकड़ी को छोड़ता नहीं है बराबर पकड़े रहता है उसी तरह हम सिरक्रिस्न को छोड़ नहीं सकते उनसे अलग नहीं हो सकते हम उनसे अभिभाज ये रूप से जुड़े हुएं उसी बात को गोपियां और महत्तों देने के लिए कहती हैं कि मन क्राम बचन तीनों से मतलब मन से कर्म से और अपने बचन या बाणी से नंद नंदन मने क्रिस्न को हमने ऐसे धारण कर रखा है पकड़ रखा है जैसे हारी लकड़ी को पकड़े रहता है जागत सोवत दीवा सनीसी हम लोग चाहे सोय हुए हो या जगे हुए हो रात हो या दिन हो कान कान मने क्रिस्न क्रिस्न बोलते रहते हैं लगभग जाक का मतलब समझे की दोनों हुआ जपते रहते भी हैं और बोलते रहते हैं ये जख सब्द जो है कोई बहुत अच्छे अर्थ में लिया जाता पर गोप्रियां लगभग पागल के बारे में ये कहा जाता है क्यों कुछ भी बकता रहता है उसी तरह गोपियां कह रही है कि हम होस में बेहोस में सोने में जागने में दिन में रात में क्रिष्न क्रिष्न कहते रहते हैं गोपियों को उद्धाओं ने योग का संदेश दिया था कि कृष्ण को भूल जाओ और योग की साधना करो तो तुम्हारा दुख दूर होगा तो गोपिया उत्तर में कहती हैं कि सुनत योग लागत हैं ऐसो ज्यों करूई ककरी एक ककरी होती है आप सब लोग जरूर जानते होगे लोग उसको खाते हैं काट के कुछ लोग तो बिना काटे ही वैसे ही खा जाते चबा जाते हैं पर ककरी की और खीरा की विशेस्ता यह है कि वह मीठा भी होता है बहुत नहीं पर थोड़ा और संजोग बस कुछ ककरी कडवी भी होती है तो गोपियां कह रही है कि हमें योग का संदेश ऐसे ही लग रहा है जैसे कडवी तीती ककड़ी खा लिया हो मैं हमने मने जिससे मुह का स्वाद तो बिगड़ा ही मन का भाव भी बिगड़ गया है सूतो ब्याद हम को ले आए देखी सुनी न करी आप हमारे लिए ऐसी बीमारी ले आए हैं जो न कभी देखा है न कभी सुना है और न कभी किया है मतलब यह जो आप योग की का उपदेश दे रहे हैं वो हमारे लिए बीमारी की तरह है जिसको हम जानते भी नहीं गोपियां ये भी कहती हैं कि अगर आपको योग और ग्यान से बहुत प्रेम है और लोगों को बाटने का बहुत सौख है तो आप उनको ले जाकर यह दीजिए जिनके मन चकरी मन जिनके मन चकरी की तरह चलता रहता है चंचल है इस्थिन नहीं रहता किसी एक से प्रेम नहीं करता हम लोग तो एक क्रिश्न से प्रेम करते हैं इसलिए हमारे लिए आपका योग किसी काम का नहीं है अब मैं आपके सामने सूर्दास का दूसरा पद रखना चाहता हूँ पहले पद सुनिये हरी हैं राजनीत पढ़ी आए समुझी बात कहत मधु करके समाचार सब पाए इक आति चतुर हुते पहले ही आभ बुरु गरंथ पढ़ाए बढ़ी बुद्ध जानी जो उनकी जोग संदेश पढ़ाए उद्धो भले लोग आगे के परहित डोलत धाए अब अपने मन फैरी चाहती ये चलत जुहुते चुराए तेक्यों अनीति करे आपन जे और अनीति छुडाए राज धर्म तो यह सूर जो प्रजान जाय सताए इस पद का अर्थ जानने के पहले पहली बाद तो यह आप जरूर ध्यान में रखिये कि सूर दास के बारे में आचार सुक्ल ने लिखा है कि वो अपने भाव में लीन रहने वाले या मगन रहने वाले कभी थे दिन दुनिया या संसार में क्या हो रहा है इस से उनको कुछ लेना देना नहीं था यह पद आचार सुक्ल की इस बात का खंडन करता है एक तो सूर दास अपने समय के समाज और यही नहीं राजनीति तक पर ध्यान रखते हैं और उसकी चर्चा करते हैं महत्य की बात यह है कि यह सूर दास प्रेम के प्रसंग में कर रहे हैं प्रेम के प्रसंग में दो बातें यहां जो हैं वो प्रायह कहीं और किसी कभी कहने बलते पहली बात तो यह कि पहली पंक्ती से ही सूर दास ब्यांग सुरू करते हैं इस पहली पंक्ती में जो राजनीती सब्द है उस राजनीती का मतलब है छल, छद्म, धोखा धड़ी आप जानते होगे आपके सामने भी ये बात आई होगी कि दो लोग आपस में जब लड़ते हैं जगड़ा करते हैं तो कभी-कभी एक आदमी उसमें से दूसरे से कहता है कि तुम हमसे राजनीती कर रहे हो, मने छल कर रहे हो, धोखा धड़ी कर रहे हो, लगभग इसी अर्थ में सूर्दास राजनीती सब्द का प्रयोग करते हैं। आप इसका एक ब्यापक आर्थ भी ध्यान में रखी है आज के समय में हमारे समाज में जो राज दीती है उसका भी स्वभाव छल छद्म धोखा धड़ी ही है इसलिए सूर की यह कव्ता जितनी गोपियों के प्रसंग में उप्युकत है उचित है उतनी ही आज की राजनीती और समाज के बारे में भी सही है उचित है तो आप पद का अर्थ देखिए गोपियां कह रही हैं अब यह जो पहली पंगती है नीचे की उसके दो अर्थ आप जो चाहें अर्थ लीजिए समुझी बात कहत मधुकर की समाचार सब पाए सीधा अर्थ तो यह है कि भ्रमर ने मधुकर ने अर्थात उधो ने जो कुछ कहा है वो सब हमने समझ लिया और सब समाचार भी मालुग हो गया पर इसका दूसरा अर्थ यह है और राम चंसुकिक ने जो भ्रमर गीत सार नाम का संपादन किया है भ्रमर गीत का उसमें इस पंक्ती के सामने प्रस्थ वाचक चिन्ह लगा हुआ इसका अर्थ ही यह हुआ कि गोपिया यह कह रही हैं कि उद्धो जो कुछ कह रहे हैं दूसरी गोपियों से को सम्मोधित करते हुए गोपियां कह रही हैं कि भ्रमर ने या उद्धो ने जो कुछ कहा उद्धो कुछ समझ में आया समाचार सब मिले मतलब नहीं मिले इसका एक और अर्थ है राजमीतिक की भासा प्रायह अबूज होती है आप आज भी देख सकते हैं एक राजमीतिक नेता एक बयान देता है अख़बार में उच्छपता है उस पर जब बहस होती है विवाद होता है तो कहता है कि हमारा ये आसे नहीं है जो अख़बार में च्छपा मतलब यह की राजमीतिकी बात समझना एक मुश्किल बात है गोपियां यह भी कह रही है कि कृष्ण एक तो पहले से ही बहुत चतुर थे उपर से उनको किसी गुरु ने पूरा गरंथ पढ़ा दिया है राजमीतिका तो और चतुर हो गए है अब हमने समझा है कि उनकी बुद्धी बहुत विक्षित हो गई है इसलिए हमारे यहां योग का संदेश भेजा है तात्पर यह है कि उनकी बुद्धी भरस्ट हो गई है खराब हो गई है इसलिए हम लोगों के पास योग का संदेश भेजा है गोपियां एक और बात कहती हैं कि क्रिस्न का आचर्ण भारती समाज के पहले के लोगों के आचर्ण की तरह नहीं है बलकि गोपियों ने तो एक पद में राम के चरित्र से क्रिस्न के चरित्र की तुलना करते हुए कहा है कि राम अपनी पत्नी को बचाने के लिए लंका तक गए रावण से युद्ध किया पर क्रिस्न हम लोगों की कोई चिंता नहीं कर रहे हैं हमारी दुर्दसा की हमारी बिरभ्यता की हमारी दुर्गत की इसलिए पद वो है कि इंते भले तो पति सीता के क्योंकि उन्होंने अपनी पत्नी अपने मित्र का ध्यान तो रखा ये तो कुछ ध्यान नहीं हमारा रखर हैं इसलिए गोपियां कह रही हैं कि भले लोग आगे के उधो परहित डोलत धाए पुराने लोग जादे अच्छे थे कि दूसरों की भलाई करनी के लिए दोड़ पड़ते थे गोपियां कृष्ण पर यह भी ब्यंग कर रही हैं कि जो कृष्ण हम लोगों के मन को चुरा ले गए वे कृष्ण अपने मन को हम से छीनना चाहते हैं क्योंकि हमने भी उनसे प्रेम किया तो प्रेम बुनियादी तोर पर दो मनों का मिलन है दो मनों की एकता है दो हिर्देयों की दिमागों की एकता है इसलिए गोपियों ने कहा कि हमारे मन को उन्होंने चुराया तो हमने भी उनका मन लिया आप बदले में क्रिस्न हमारा मन जो है अपना मन हमसे लोटाना चाहते हैं जो हमारे साथ अन्याए है जाद्ती है गोपिया ये भी कह रही हैं कि ते क्यों अनीति करें आपन जे और अनीति छोड़ाए जिन्होंने दूसरों को अनीति करने से रोका अनीति करने की आदत छोड़ाई वे क्रिस्न स्वैम क्यों अनीति कर रहे हैं और हम लोगों को कस्ट दे रहे हैं हम लोगों से अलग अब इसमें जो आखिरी पंक्ति है वो राजनीति की द्रिष्टी से और अधिक महत्पूर है की राज धर्म तो यह है की प्रजा को जन्ता को सताया न जाया पर यहां तो इस्थिती ही एकदम भिन्न है स्वैम राजा ही जन्ता को सता रहा है इसलिए यह राज धर्म नहीं है बलकी राज धर्म का उलंगहन है इसलिए गोपियां इस पूरे पद में उद्धों से जादे कृष्ण पर ब्यंग करती हैं उनके ब्योहार पर उनके आचर्ण पर उनके उनकी बुद्धि पर और इस तरह गोपियां अपना दुख अपनी खीज और अपनी बैथा बैक्त करती हैं इस पद के माध्यम से करते हैं करते हैं